आज मैं आपको Upchaya Chandra Eclipse के विषय में बताने जा रहा हूँ। 5-6 जून की मध्यगत रात्रि, 5 जून रात्रि ग्यारह बज के सोलह मिनट से दो बज के चौंतीस मिनट तक Upchaya Chandra Eclipse लगेगा। Upchaya Chandra Eclipse जो है वास्तव में चंद्र ग्रहण नहीं होता। पूर्णिमा पर कई बार, कई बार चंद्र ग्रहण लगने से पहले पृथ्वी, चंद्रमा को पृथ्वी की उपछाया से गुजरना पड़ता है, इसे चंद्र ग्रहण नहीं कहते हैं। इस वर्ष 5 जून, 5 और 6 जून की मध्यगत रात्रि, 5 जुलाई और 30 नवंबर को 3 Upchaya Chandra Eclipse लगेंगे। इन्हें चंद्र ग्रहण नहीं कहते हैं। इसके दान पुण्य का कोई महत्व नहीं होता। इस वर्ष 21 जून को एक ही सूर्य ग्रहण लगेगा इस वर्ष पूरे, और इसका ही आपने विचार करना है। 5 जून जो Upchaya Chandra Eclipse लगने जा रहा है, इस विषय में विशेषकर गर्भवती महिलाओं को कोई चिंता नहीं करनी है। इसके दान पुण्य का कोई महत्व नहीं है, इसका सूतक का कोई महत्व नहीं है। ये Upchaya Chandra Eclipse है, इसके विषय में चिंतित ना हो। सोशल मीडिया में देखने को मिल रहा है कि एक ही माह में 3 ग्रहण लगने जा रहे हैं, ऐसा होगा वैसा होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। इस वर्ष एक ही सूर्य ग्रहण लगेगा, वह 21 जून को लगेगा। उसके विषय में हमें दान पुण्य अथवा जो भी करना है वो करना चाहिए। 5 और 6 जून की जो मध्य रात्रि को Upchaya Chandra Eclipse लगने जा रहा है, ये चंद्र ग्रहण नहीं है, ये Upchaya Chandra Eclipse है। इसके विषय में भ्रमित ना रहें और कोई भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है।